अक्सर जब राजनिती के बारे में बात होती है तो लोग कहते हैं राजनिती तो सत्ता का खेल है लेकिन ये सत्ता का नहीं बलकि मनोविज्ञान का भी खेल है क्योंकि नेता अगर वोटर्स और जनता के मनोविज्ञान को समझेंगे नहीं तो फिर जनता उन्हें वोट क्यों देगी इसलिए मनोविज्ञान को समझना बहुत ही आवश्चक है किसी भी नेता के लिए और हमारे देश की जो राजनिती है वो नेताओं से अक्सर कुर्बान देते हैं कि कहानी नेताओं से भी बड़ी हो जाती है आज राहूल गांधी ने भी संघर्ष और कुर्बानी वाली कहानी आपके सामने पेश करने के कुशिश की और वो बाकाइदा इस कहानी को शूट करने के लिए आज निकले आज वो दिल्ली से सूरत की अदालत तक गए क्योंकि उन्हें कुर्बानी और संघर्ष वाली शूटिंग पर निकलना था वो एक फिल्म स्टार की तरह गए ऐसा फिल्म स्टार जो शूटिंग पर जाता है फिल्म की पटकता पहले से लिखी गई होती है स्क्रिप्ट पहले से पता होती है उसके किरदार क्या होंगे वो पता होता है और आज के जो उनकी फिल्म थी जिसकी शूटिंग पर वो गए हैं इस फिल्म का नाम आप कुर्बानी रख सकते हैं जमानत मिलना एक कानूनी प्रक्रिया है इसके लिए राहूल गांधी को सूरत जाने की कोई आवशक्ता नहीं थी लेकिन क्योंकि उन्हें ये कुर्बानी वाली शूटिंग करनी थी इसलिए वो बहुत बड़ी संख्या में कॉंग्रेस के बड़े-बड़े नेताओं को लेकर बस में भर कर वहां पहुँचे लगातार लाइव टेली कास्ट हो रहा था बस में कैमरे लगे हुए थे हवाई जहाज में कैमरे लगे हुए थे और तीन-तीन मुख्यमंत्री कॉंग्रेस के उनके साथ चल रहे थे इन सारे बड़े नेताओं को आप समझ सकते हैं जैसे जब आप फिल्म देखते हैं तो हीरो के साथ आसपास के जो किरदार होते हैं हीरो के जो चोटे मोटे दोस्त होते हैं यह बिल्कुल इस फिल्म के वैसे ही किरदार थे, तो आज अगर हम राहुल गांधी की इस फिल्म का कोई नाम रखें, तो उसका नाम रखेंगे कुर्बानी, आपको याद होगा वर्शों पहले एक फिल्म आय थी जिसका शीरशक यही था कुर्बानी, तो आज की जो हमारी उसका शेषक भी कुर्बानी रहेगा राहुल गांधे की कुर्बानी और संघर्ष की इस शूटिंग पर आज हम आपको लेकर चलेंगे और शूटिंग का ब्लेक और वाइट विस्टेशन करेंगे रात 9 बजे ब्लेक और वाइट में आज तक पर